मदन सहनी का इस्तीफा देने से राजनीतिक गलियारों में सियासी तापमान काफ़ी गर्म हो चुका है। बिहार सरकार नीतीश कुमार के नेता मदन साहनी की इस्तीफा पेशकश के बाद बिहार की सियासी तापमान काफ़ी गर्म हो चुकी है। वहीं राजनीतिक गलियारों से नीतीश कुमार को यह भी चुनौती दिया जा रहा है कि अब सिर्फ बिहार के वर्तमान सरकार नीतीश कुमार का विदाई समारोह भर बाकी रह गया है और जल्द ही उन्हें गद्दी छोड़ना होगा। जैसा कि राजनीतिक गलियारों से बात सामने आ रही है कि मदन साहनी इस्तीफा के बाद राजद के कई नेताओं ने भी बयान दिया है कि बिहार में खेला भी हो गया है। लेकिन जैसा मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है, मदन साहनी ने खुद मीडिया को भी बताया था कि उनके ही डिपार्टमेंट के लोग उनकी बातों को नहीं सुनते हैं। बिहार के बड़े बड़े अधिकारी भी उनकी एक भी बात नहीं सुनती, यहाँ तक कि चपरासी तक भी बात नहीं सुनने लगा है। इसी गुस्से में उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। वहीं दूसरी तरफ भागलपुर के कांग्रेस विधायक दल के नेता भागलपुर विधायक अजीत शर्मा ने कहा कि बिल्कुल बिहार में अफसरशाही माहौल हो चुका है। बिहार के मंत्री का एक भी पदाधिकारी बात सुनने को तैयार नहीं होते हैं, जिसको लेकर कांग्रेस विधानमंडल के नेता अजीत शर्मा ने कहा कि नीतीश कुमार के कार्यकाल अफसरशाही काल हो चुका है। उन्होंने यह भी कहा कि मंत्री की बात अब अधिकारियों की तो छोड़ दिया जाए, यहाँ तक कि चपरासी भी नहीं सुन रहे हैं। मदन साहनी जो भी कहा है वह बिल्कुल सत्य कहा है। बहरहाल बड़े बड़े मीडिया चैनलों ने दावा किया है कि पार्टी छोड़ना कहीं ना कहीं राजनीतिक मोड़ का मुद्दा।